दो पक्षों में जमकर हुई मारपीट दो गंभी रूप से घायल खबर सुल्तान पूर से है जहां दिनाक 21 जून 2020 को कूरे भार थानक शेतर के जज़जोर गाउं का है जहां धान की रोपाई वा पानी को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई इस बाबत जब पीडित के घर वालों से बात की गई तो उन्होंने बताया कि गाउं के ही लोग मारने की नियत से आधम के और जबरन भाला फर्शा बल्लम हासिया लेकर मारने लगे जिससे पीडित को गंभीर चोटे आई जब हल्ला गुहार किया तो मौके पर गाउं वालों की मदद से जान बचा क हैं जिनका इलाज जिला अस्पताल में चल रहा है तहरीर प्राप्त होते हुए दोशियों के खिलाप कारिवाही की जाएगी और घटना स्थल पर शांती व्यवस्था कायम है कि मारे लागे बसे एतनी जग्रा सुबा से कौनों न खुनना स्नकुछ नकुछ में सब तुद लही नहीं कर बहुत है नहीं लागा उन्दे हथा रहे कौनों बातिन नह रही है दस लोग रहे हैं बबू, राम, करन्द, बरकास, गया, जय, परकास, दुर्गेश, दीपक बहुत मनई रहे हैं किस्थान का मामला है? कोई थोग मामला आदना है रहा है किस्थान है का मामला है? फूले बार जज़ओर कईने चोटला नहीं है? चार जने के कौनों पुराना मामला रहा जनी है? बबस जगरा तो खिर्खी करही है, मुलाव सफसान तो हई गा बाब भाईया आज कौनों जगरा ना रहे है अपने खेतें पानी खोले रहे है, दस्टी में नहीं लाग रहे है सुफरे सी आवद जत्हाइं, सुफरे शवेए स आवज़त, कहा कासरा है जगरा वत राटी स निकन क mistर मारना लागए। पटी दान नहीं आहीं आढ़ों है मारी बस से है पुरा अने से अरे इसरवचा पूराने से आटी के e aare बललम से मारे तें该र जिश Evans जमीन के विवाद को लेकर के दोनों पच्छ में मार पीठ हो गई थी जिसमें अरभीन्य शुकला वा प्रमोध शुकला को काफी चोटे आई हैं जिनका इलाज जिला अस्वताल सुल्टानपुर में किया जा रहा है प्रात्ना पत्व प्राप्त होने पर मुकदमा पंजीत इत करके आवस्यक कारवाई की जाएगी मौके पसामती बेरुस्ता कायम है